Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see controlled versus uncontrolled component in our React application. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो सच में बहुत ही ज़्यादा औसम है क्योंकि आज हमें देखेंगे कि बेसिकली जब भी आप फॉर्म में काम करते हो ना तब ये कंट्रोल वर्सेस अनकंट्रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इवन if you remember कल के वीडियो में ही मैंने यहाँ पे आपको दिखाया था, द मोमेंट इसको मैं हटा दूँ, ठीक है, फिलहाल यहाँ पे देखो कुछ पता नहीं चल रहा है, देखो फिलहाल यहाँ पे कुछ पता नहीं चल रहा है, लेकिन ये कर दूं, ये देखो, देखा क्या आ रहा है यहाँ पे, ये देखो, एक component is changing a controlled input to be uncontrolled. ये I know जब भी आप फॉर्म में काम करोगे ना, आप में से बहुतों को ये चीज़ आने वाली है एज एन वार्निंग कि आप अनकंट्रोल को कंट्रोल में कन्वर्ट कर रहे हो या कम कंट्रोल को आप अनकंट्रोल में कर रहे हो या वाइस वर्सा, समझ रहे हो ना क्या कह रहा हूँ मैं। तो किसे हम कंट्रोल इनपुट बोलते हैं, किसे हम अनकंट्रोल्ड बोलते हैं, तो वो तो हमें पता हो, तभी तो लाइक हमें भी पता चल जाएगा, अच्छा हाँ मैंने ये कर दिया इसलिए पहले अनकंट्रोल था अब मुझे कंट्रोल चाहिए, या पहले मेरा कंट्रोल था अब मुझे अनकंट्रोल्ड चाहिए। टोटली वो यूज़ केस पे डिपेंड करता है कि आपको controlled फॉर्म यूज़ करना है या uncontrolled फॉर्म को आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो वो आज इस वीडियो में मैं आपका क्लियर करने वाला हूँ एंड मैंने आपको दिखाया भी कि वार्निंग क्यों आ रहा है वो, ठीक है, ध्यान से देख लीजिए क्या होता है ये कंट्रोल कंपोनेंट। सो देख लीजिए, control component in React are those where, ये बहुत where form data is handled by the React component state. मतलब आप जब फॉर्म के साथ काम कर रहे हो एंड उस फॉर्म में अगर आपके जो इनपुट की वैल्यू है, इनपुट पे जब आप कुछ भी चेंज कर रहे हो या जब आप बटन क्लिक करते हो फॉर्म को सबमिट करने के लिए, वो सारी चीज़ें React का जो हुक है, जो स्टेट मैनेजमेंट है, वो अगर हैंडल कर रहा है देन वो आपका controlled एलिमेंट या controlled components कहलाता है। समझ गए? आपके फॉर्म को अगर आप ये जो यूज स्टेट हुक से अगर मैनेज कर रहे हो सब कुछ, या इवेंट ऑन चेंज एंड वो सब अगर यूज़ करके कर रहे हो, तो वो आपका controlled components कहलाता है। It means कि React आपके फॉर्म को controlled कर रहा है, सिंपल। नाउ अभी क्यों ये काम आता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट वन, जब स्टेट मैनेजमेंट की बात आती है, the value of the input field is controlled by the React state. आपका फॉर्म का जो वैल्यू है, बेसिकली इनपुट फील्ड में जो वैल्यू होती है, अगर वो आप यूज स्टेट या दिस डॉट स्टेट इसके थ्रू कर रहे हो, इट मीन्स कि React स्टेट आपके उस वैल्यू को कंट्रोल कर रहा है। इट मीन्स कि वो आपका कंट्रोल कंपोनेंट कहलाता है। And that is the reason why the moment मैंने वैल्यू हटा दी तो मुझे ये वार्निंग आ रहा था, एंड that is कि एक component is changing from a controlled input to be uncontrolled. जो कि पहले कंट्रोल था अब वो uncontrolled में चेंज हो रहा है। क्यों? क्यों? क्योंकि मैंने वैल्यू हटा दी एंड वैल्यू के अंदर मैंने वो काउंट दी थी जो कि मेरा एक क्या था, सिंपल एक स्टेट वेरिएबल था जो कि बेसिकली हुक है, React का ही एक पार्ट है। तो मैंने बोला भाई नहीं, ये React हैंडल नहीं करेगा, तो वो मुझे बता रहा है कि जो पहले कंट्रोल था वो uncontrolled हो गया है।
समझ रहे हो? उसी तरीके से नाउ ये वाला पार्ट देख लीजिए, event handlers, changes to the input field like typing into a text field. जब भी कोई, अ, उस टेक्स्ट फील्ड में कुछ टाइप कर रहा होता है, याद है हम ऑन चेंज यूज़ करते हैं इवेंट हैंडलर, तो अगर वो इवेंट हैंडलर भी हम यूज़ कर रहे हैं, इट मीन्स कि वो React है जो हमारे फॉर्म को controlled कर रहा है, तो वो आपका कहलाता है controlled component. तो ये सारी चीज़ें हैं, जब ये, ये चीज़ों को आप फॉलो कर रहे हो एक फॉर्म के साथ डील करने के लिए, तो वो आपका controlled component कहलाता है। एंड एक और चीज़ ये भी, ये देखो यहाँ पे, when the user interact with the form input, React state is updated through event handlers and the input value reflects the current state value. ये तो आप समझ ही गए। सेम यहाँ पे भी तो वही हो रहा है ना। अब भी जैसे मैं आपको बताऊँ, जब मैं हैंडल इंक्रीमेंट पे क्लिक कर रहा था, ये ऑन क्लिक आपका क्या हो गया, ये, ये हो गया इवेंट हैंडलर्स। अब यही जो इवेंट हैंडलर्स है ये क्या कर रहे हैं, आपका जो स्टेट की वैल्यू उसको अपडेट भी तो कर रहे हैं ना। जब आप एक इवेंट हैंडलर्स डिफाइन कर रहे हो तो वहाँ पे एक फंक्शन को आप कॉल कर रहे हो, उस फंक्शन में आप क्या कर रहे हो, एक जो स्टेट है उसकी वैल्यू को आप अपडेट कर रहे हो, समझ रहे हो। द मोमेंट काउंट जो भी था माइनस स्टेप कर रहे हो ना, या माइनस वन कर रहे हो, तो इट मीन्स कि वैल्यू अब आप अपडेट कर रहे हो। तो अगर ये तरीके से आप कर रहे हो तो ये भी आपका controlled component. तो बेसिकली ये सभी चीज़ों का होना ज़रूरी है, तो वो आपका कहलाता है controlled component in React application. अब ये uncontrolled क्या होता है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। नॉर्मल ट्रेडिशनल फंक्शन लाइक जब जावास्क्रिप्ट की हम बात करते हैं तो वहाँ पे अगर एक इनपुट फील्ड में मुझे कोई वैल्यू चाहिए होता या उसका मुझे रेफरेंस चाहिए होता, मैं क्या यूज़ करता? ऑब्वियसली हम सबको मालूम है DOM, document object model, document dot query selector, document dot get element by ID, document dot class name. आप, आई मीन आपको अभी तक वो डाउट मन में होगा, यार अब मैंने इतना मेहनत करके डोम पढ़ा है, यहाँ तो डोम का लेना देना ही नहीं, डोम का कोई काम ही नहीं है, क्योंकि React का अपना खुद का वर्चुअल डोम है जो कि खुद एक मिसलीडिंग टर्म है, समझ रहे हो। तो यहाँ पे React ने क्लियर बोला नहीं, डोम यूज़ करना ही नहीं है आपको, क्योंकि वो अगेंस्ट द रूल है। एंड आपका ये जो React एक डिक्लेरेटिव है, ये React का कौन सा वे है, डिक्लेरेटिव वे है, जहाँ पे कितनी बार मैंने बोला आपको लेना देना ही नहीं है कि बिहाइंड द सीन क्या हो रहा है, खाली मुझे ये डेटा अपडेट करके दे, खत्म। याद है मैंने वो वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने आपको ये बताया था कैसे आपका React काम कर रहा होता है और ट्री में कैसे वो चेक हो रहा है, वो सारी चीज़ें, जहाँ पे React ऑलवेज React डोम को ऑर्डर देता है कि ये एक एल आई ऐड हुआ है एट द एंड में, अपडेट करो, टू डू एप्लीकेशन वाली बात कर रहा हूँ, समझ रहे हो। एंड यहाँ पे अब आपका जो डोम है वो कंट्रोल कर रहा है, सो ये आपका अनकंट्रोल कहलाता है। इट मीन्स React के हाथ में कोई पावर नहीं है अब, नॉर्मल जो आपका डोम है ब्राउजर वो आप हैंडल कर रहा है सब कुछ, ठीक है। डोंट वरी, जब ये, आ, फिलहाल तो ऊपर मैंने गलती से कंट्रोल लिख दिया, ये uncontrolled है आपका, ठीक है, मेक श्योर ये आपका एक uncontrolled है, ठीक है। वो मैं बताऊंगा, उसके लिए बेसिकली आपका रेफरेंस के लिए we have a use ref hook. And React 19 में कहीं ना कहीं आपने पढ़ा होगा यूज रेफ हुक में भी जो बहुत सारी चीज़ें थी, अब उसकी कोई हमें नीड नहीं है, वो हम आगे देखेंगे, कोई बात नहीं। बट फिलहाल आपको ये बताना जरूरी था कि controlled एंड uncontrolled के बीच में क्या डिफरेंस है।
अभी मेरे पास ऑलरेडी ये क्वेश्चन है यहाँ पे, लेट्स से कि यूज़र जब इस बटन को सबमिट करेगा, है ना, मैं करके भी बताऊंगा आपको, डोंट वरी। देख लीजिए यहाँ पे, तो ये controlled फॉर्म है, controlled फॉर्म एंटर हिट कर दी, चलो ठीक है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम चलते हैं, this is our controlled form. ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे चलो ये जो टाइप स्क्रिप्ट क्रैश कोर्स इस तरीके से है एंड मैं सबमिट कर रहा हूँ तो कुछ भी नहीं हो रहा है। अभी फ़िलहाल मैं अनकंट्रोल तरीके से कर रहा हूँ, हाँ फिलहाल मैं अनकंट्रोल तरीके से कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे controlled के बदले uncontrolled लिख देता हूँ। अब मुझे बटन कोई भी सबमिट करता है तो मुझे इसकी वैल्यू चाहिए, ठीक है। अब मैं ना तो वो वैल्यू एट्रीब्यूट यूज़ कर सकता हूँ ना ऑन चेंज यूज़ कर सकता हूँ, मुझे अनकंट्रोल तरीके से करना है। तो मैं क्या करूँगा, जब भी कोई फॉर्म सबमिट करेगा, simple we have this on submit handle submit, मैं क्या करूँगा कंसोल डॉट लॉग के बदले const data value equal to document, है ना, document dot query selector, and मैंने ऑलरेडी एक आईडी दे रखी है इनपुट वैल्यू करके, है ना। एंड बाय द वे अब आपने देखा होगा कि React में भी हम ये यूज़ कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं था। एंड कंसोल डॉट लॉग कर रहा हूँ एंड उसको मैंने कंसोल डॉट लॉग कर दी, ठीक है। अब अगर मैं सबमिट करता हूँ, boom guys, see input ID में मुझे पता चल गया कि कौन सा फील्ड है जहाँ से मुझे वैल्यू चाहिए था। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे सिर्फ इतना लिखने से काम नहीं होगा, डॉट वैल्यू मुझे करना पड़ेगा। एंड इतना मैंने करा। अब मैं रिफ्रेश करता हूँ, टाइप स्क्रिप्ट क्रैश कोर्स। तो ये था आपका uncontrolled, जहाँ पे आपने React स्टेट का कोई काम ही नहीं लिया, जहाँ पे नॉर्मल जैसे हम करते हैं इन जावास्क्रिप्ट वही तरीका हमने अपनाई एंड मुझे मेरा वैल्यू मिल गया कि यूजर ने क्या लिखा था। ये ये आपका uncontrolled है। अब ध्यान से देखना, द मोमेंट अगर मैं वैल्यू एट्रीब्यूट ऐड कर देता हूँ तब देखो यहाँ पे देखो कुछ तो भी चीज़ आने लगा है, एक वार्निंग मुझे आ चुका है, this could be due to the syntax error. फिलहाल तो सिंटेक्स एरर है क्योंकि यहाँ पे कोई वैल्यू था नहीं, बट अब मैं क्या करूँगा, एक नेम करके मैंने बनाई, एक न्यू मैंने स्टेट बनाया, React पावर में आ रहा है अब, नहीं भाई अब तो मुझे चाहिए पावर, तो नेम बनाई उसने, मैं यहाँ पे नेम ऐड कर रहा हूँ। द मोमेंट ये मैंने की, देखना कुछ तो होगा यहाँ पे, कुछ तो होना चाहिए। इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ and use state, oh my god ये तो <laughs> कितना सिली मिस्टेक था ये, यूज स्टेट डिफाइंड नहीं है बोल रहा है। हम्म चलो ठीक है, ध्यान से देखो, जब आप वैल्यू एट्रीब्यूट यूज़ करते हो, देखो you provided a value prop to a form field without on change handler, तो ये खुद बोल रहा है सिर्फ अगर आप वैल्यू लिखोगे तो वो तो काम ही नहीं करेगा, आपको ऑन चेंज भी लगेगा, है ना। This will render a read only field. Obviously तभी इंटरव्यू वाले आपसे पूछ सकते हैं, कभी आप देखना यहाँ पे मैं चाहूँ कुछ भी लिखना, मैं कुछ नहीं लिख पाऊंगा, मैं कुछ भी नहीं लिख पाऊंगा, क्योंकि अब आपका ये React कंट्रोल कर रहा है, React ने कंट्रोल कर लिया, हैक कर लिया। अब React बोल रहा भाई अगर डेटा चाहिए तो आप ऑन चेंज भी यूज़ करो, आपसे वैल्यू से काम नहीं चलेगा अभी यहाँ पे, तो आपको ऑन चेंज इवेंट भी यूज़ करना पड़ेगा।
ताकि यूज़र क्या लिख रहा है हमें पता तो चले। सो फॉर डैट सेट है ना, यहाँ पे इसको मैं इस तरीके से सेट कर देता हूँ। एंड हैंडल चेंज जो है हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ये पार्ट बहुत ईजी है। So that's why handle change मैं इवेंट में डॉट टारगेट डॉट वैल्यू वो वैल्यू मैंने रख दी। अब ध्यान से देखना, इसको मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, सबमिट करता हूँ, तो मुझे वो वैल्यू आ रहा है। ये तो बहुत ईजी था क्योंकि अभी भी मैं क्या तरीका अपना रहा हूँ, अभी भी मैं नॉर्मल तरीका अपना रहा हूँ। यहाँ पे इसको मैं कैंसिल कर रहा हूँ। अब यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग मुझे कुछ नहीं करना, खाली मेरा वो जो नेम है वो पास कर दूंगा मैं। रिफ्रेश यहाँ पे ये एंड बूम गाइस, देखो। तो अब ये जो तरीका है ये है आपका controlled. एंड द मोमेंट अगर मैं वैल्यू हटा दूं and boom guys see this is it. तो अब आपका क्लियर हो गया। Now a component is changing a controlled input to be uncontrolled. देखा, तो इधर पहले कंट्रोल से वो आई मीन uncontrolled से कंट्रोल होने की कोशिश कर रहा था, अब हम वापस कंट्रोल से uncontrolled होने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। इसको मैं अब वापस रखता हूँ एंड यहाँ पे मैं एक सिंपल वैल्यू विनोद दे देता हूँ एंड या दिस इज इट। देखो अब बहुत क्लियरली देख सकते हो, <laughs> बहुत क्लियरली देख सकते हो। द मोमेंट वैल्यू मैंने इस तरीके से दे दी, अब हम क्या कर रहे हैं, हम पावर छीन रहे हैं किससे, React से। इट मीन्स कंट्रोल से uncontrolled. So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। जहाँ पे अगर आप value attribute on change and आपका ये ऑन चेंज में कोई भी आप अगर फंक्शन कॉल कर रहे हो जो आपकी स्टेट वेरिएबल को अपडेट कर रहा है, ये सारी चीज़ें आपके controlled कंपोनेंट कहलाते हैं, उसके अंदर आता है। बट वहीं अगर आप कुछ भी ये सब यूज़ ना करके सिंपल आपका वही ट्रेडिशनल तरीका अपनाते हो एंड अगर आप यूज़ रेफ हुक भी अपनाते हो तो ये सारे आपके uncontrolled के अंदर कहलाते हैं, ठीक है। तो आई होप गाइस आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। एंड uh, मैं आपको बताऊंगा जब हम यूज़ रेफ हुक पढ़ेंगे तब मैं आपको दिखाऊंगा कि uncontrolled आपको कब यूज़ में लेना चाहिए, कब यूज़ पे नहीं लेना चाहिए। फिलहाल अभी हम मोस्टली यही तरीका अपनाते हैं जहाँ पे कंट्रोल हम अपने, कहने को तो React है बट हम अपने पास कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। या कुछ प्रोज एंड कॉन्स है ये आप समझ लीजिएगा। That is React has complete control over the input values, making it straightforward to implement features like validation आप कर सकते हो, कंडीशनल फॉर्मेटिंग आप कर सकते हो, है ना। Easier to handle form submission and integration with React lifecycle method, enables clear data flow and centralized state management. Obviously cons में आप देख लीजिए बता रहा है that is require more code compare to, obviously code हमें थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ता है, can lead to more re renders if not optimized, although handles this efficiently in cases. मतलब React बहुत ईजिली हैंडल कर ही लेता है। मैं एट द एंड तो मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि हम कंट्रोल कंपोनेंट के साथ ही ज़्यादा काम करते हैं क्योंकि पूरा पावर हमारे पास ही है। React के पास होना मतलब हमारे पास होना, क्योंकि हम React में ही काम कर रहे हैं। वो डॉक्यूमेंट डॉट ये डॉक्यूमेंट डॉट वो गाइस वो सही नहीं है एंड वो बेसिकली React में बोलता भी नहीं कि आप कभी उसको यूज़ करो बोल के, ठीक है। So I hope guys at least अब आपको पता चल गया controlled component Uncontrolled component क्या है, एंड वो जब भी वार्निंग आए तो आप समझ जाना, समझ रहे हो। वैल्यू अगर आप डायरेक्टली एज इट इज लिख रहे हो तो वो बोल देता है कि ये uncontrolled है। द मोमेंट आपने स्टेट वेरिएबल ऐड करना गए, बता देगा भाई एक अनकंट्रोल अब कंट्रोल में चेंज होने जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो जस्ट आपको बता रहा है और कुछ नहीं हो रहा है वहाँ पे, ठीक है। सो या गाइस दिस इज इट. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि बहुत ही यूजफुल वीडियो है ये, जहाँ पे आपका एक जो डाउट था वार्निंग क्लियर हो गया होगा, ठीक है। सो गाइस कल का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है, क्योंकि कल के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे क्रिएट कर सकते हो, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। सो गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.